मैं, अम्मी जब मेरी शादी हो जाएगी, तो मेरे बगएर आप कैसे रहेंगी, अम्मी, बहुत सुकून से, शोहर, आज सब्जी में नमक प्याबा है, बीवी, नमक पुरा है, आज सब्जी कम थी, नतीजा, बीवी कभी वलत नहीं होती, काश ऐसा मुंकिन हो, कि मैं ठाक प्लिश के पोस्ट करूँ, और उसे बोली वज जाए, पाकिस्तानी प्यार, मा से हो तो इबादत, बाप से हो तो मुकदस, बहन भाईयों से हो तो फर्ग, और गीवी से हो तो थल्ले लग गया गे, बीवी ने शोहर का मुबाईल देखा, फोन बुक में लड़कियों के नाम यू महफूज थे, पड़ोसन की बच्ची, नई बच्ची, पुरानी बच्ची, सामने वाली बच्ची, बीवी को तो जस्सुस हुआ, के मेरा नाम उन्होंने किस नाम से महफूज किया है, बीवी ने अपना नमबर डाइल किया, तो स्क्रीन पर लिखा हुआ था, पादल की बच्ची, आधी रात को गली में शोर सुनकर, शोहर की आंख फुली, बाहर निकरक कर महले वालों से पूछा, के इतना शोर क्यों, उन्होंने कहा, कबरदार रहना, महले के पानी में जहर आ गया है, जब ये सुनकर, शोहर वापस धर आया, तो बीवी ने पूछा, सुने, बाहर क्या हुआ है, शोहर, कुछ नहीं हुआ, सब खैर है, तुम पानी पियो, और सो जाओ, रिष्टा होने ही वाला था, यामने जाने कह दिया, मारी लड़की बहुत शडीव है, फिर मेरे हसी निकल गे, हजर को भी कहे, मुहबब से मुश्किल कुछ नहीं, तो मैट की कताब उसके मुँ पर मारे, और कही, ऐ वेट अन्नी गया, जूलन को, तक्रीब में सब से आखिर में, ऐसे लाया जाता है, जैसे वीडियो गेम में, सब से बड़ी बला को, आखिर में छोड़ा जाता है, अभी तक सिंगल हूँ, समझ में नहीं आ रहा, कोई दुआ में मांग रहा है, या कोई बदुआ दे रहा है, पाकिस्तान में लोग लड़ाई से तहने कहते हैं, तू हाथ लगा कर तो दिखा, और लड़ाई के बाद कहते हैं, तूने हाथ कैसे लगाया, स्टेटस लगाना भी मेरा स्यापा है, लगाते किसी और के लिए हैं, और फील कोई और कर जाता है, और कापी कोई और, लेटी डाक्टर, ये तुम एरे प्लेनी के बाहर, खड़े होकर औरतों को क्यों भूटते रहते हो, पपू, आपने ही तो प्लेनी के बाहर लिखा हुआ है, हवातीन को देखने का वक्ट साथ से नौ बज़े तक है, बीवी, बताएं जी, आज का खाना कैसा बना था, शोहर, तुम भी न बस, लड़ने का कोई न कोई बाहना ढूलती हो, पहले लोग, बेल बजा कर भाग जाते थे, अब वास्टप पर मेसेज करके डिलीट कर देते हैं, हर तक वही सोच नहीं, ये लो बेटा अगर सबता, बेटा, ये किस लिए ममा, मा, बेटा तुमने जब से, फेस्बुक वास्टप शुरू किया है, तब से रात को, चौकिजार नहीं रखना पड़ा, रख ले, ये तेरी मेहनद की कमाई है पगले, आज पर रोते हुए बच्चों को, मोबाल इस तरह थमाया जाता है, जैसे एमरजंसी वार्ड में, मुरीज को अक्सीजन की जरूरत हो, बेबी बेबी ही अस मामा इन पग्जाबी, काके काके हां बेबे, ठकली चीनी ना बेबे, जूट मारदा ना बेबे, लावा जुक्ती ना बेबे, खोल बुठा हां हां हां, अगर बीवी खुश हो, तो शोहर भी खुश होता है, लेकिन अगर शोहर खुश हो तो, बीवी सोचती है, आखर चक्तर क्या है, बीवी ने बड़े नाज से शोहर से कहा, काश आप एक मुबाइल से भेजे हुए, कुपसूरत मेसिज होती, और मैं आपको सेव करती, और जब चाहती परती, शोहर ने जवाबन कहा, कजूस कहीं की, सेव ही रखना, तभी अपनी इच्छी सेहली को फारवर ना करना, बीवी, तुम सारी दुनिया में भी ढूंडो, तो मुझ जैसी दूसरी नहीं मिलेगी, शोहर, तुम क्या समझती हो, ना दूसरी भी तुम जैसे ही दूंडोंगा, हद हो गई, लोगों को वीजा इंगलेंड का चाहिए, गल फैन अमरीकी, और बीवी परदे वाली मशरकी, तनखार डॉलर्ज में, काम करना कुछ नहीं, और मरना मदिने में, जो आदमी हमेशा हसता रहता है, उसे कहते हैं हस्मुख, और जिसका हसना मकमल बंद हो गया हो, उसे कहते हैं हस्मुख, बेंकार के एरपोर्ट पर, स्क्योर्टी गार्ड ने कहा, पाकिस्तानी होने का सबूत दो, मैंने जूस पीकर, खाली दब्बे का पटाखा मार दिया, लोग पता नहीं, अपने बड़े बड़े करजे मास करा लेते हैं, मैं तो छे माँ बाद भी फिम वापस लगाऊं, तो मुबाईल नेट्वर्क वाले, अपने पंद्रा रुपय काच लेते हैं, रुखसुती के वक्त दूलहन रो रही थी, दूलहा भी रोने लग गया, किसी ने कहा, वो तो अपने माबाप छोड़ रही है, तुम्हे क्या मसला है, दूलहा, इसने मेरे भी छुड़वा देने हैं, सर्दार एक दिन सोच में बैठा, सोचता रहा, सोच सोच के बिहोश हो गया, कि मेरी बहन के दो भाई हैं, और मेरा एक क्यों है, अपने मेरे बहन के दो भाई हैं, मैंने अलाइग सुपाज शैसलाबाद में, एक बंदे से पूचा, दांतों वाला डक्तर किदर बैठता है, मुझे बड़ा शली बस जवाब मिला, सारे डक्तर दंदा वाले ही बैठे ने, हमारी काम इस कदर सादा है के, अगर आप सड़क पर एक बार जोर से बोले, वो एक होते, तो कम असकम, दस बंदे मुड कर देखेंगे, के हमें तो नहीं बुलाया, अगर भपू, अंकल बीवी को फार्सी में क्या कहते है, अंकल ने ठंदे आह बरी और बोले, पुटर बीवी को फार्सी में तो क्या, किसी भी जबान में कुछ नहीं कह सकते, इनसान के इन चीज़ें कभी नहीं छुपा सकता, मुहबब, खांसे, और पापड़ खाने की आवाज, इनसान के इन चीज़ें कभी नहीं छुपा सकता,